हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Sleepy Classes में। WeeklyDOSE of CURRENT AFFAIRS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कौन से हम कर रहे हैं वीकली डोज आज? 16 अगस्त से लेके 22 अगस्त तक। जल्दी जल्दी करेंगे, ठीक है, क्योंकि कमेंट सेक्शन में मुझे एक पर्टिकुलर मैडम है, वो कहते हैं कि आप बहुत स्लो पढ़ाते हैं, तो ठीक है हम थोड़ा जल्दी करेंगे, लेकिन इतनी जल्दी भी नहीं कि आपके सिर से ऊपर ही चल जाए। थोड़ा सा रैपिड सा करेंगे हम अपना वीकली डोज कि इस वीक में क्या-क्या हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए नेशनल हाइड्रोजन मिशन। अब ये नेशनल हाइड्रोजन मिशन कहाँ से आ गया? हुआ क्या कि प्रधानमंत्री मोदी जी की एट्थ स्पीच थी, कहाँ से? रेड फोर्ट से। कौन से? 15 अगस्त के टाइम के टाइम हुई थी, ठीक है। और ये क्या सेलिब्रेशन हो रही थी? Seventy fifth year of independence. तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में प्लीज़ बताइए मुझे कि seventy fifth year of independence को कौन सा दिवस भी मनाया गया या फिर कौन सी ऐसी चीज़ हो रही थी। तो हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने क्या कहा है कि government is focusing on meeting its climate target, ठीक है, कि हमारी जो सरकार है वो क्लाइमेट टारगेट पे फोकस कर रही है। और मतलब इसके एंड पे हमने, उन्होंने क्या अनाउंस कर दिया? नेशनल हाइड्रोजन मिशन, ठीक है, ठीक है। अब देखिए ये अनाउंसमेंट क्या है? ये अनाउंसमेंट मार्क करती है एक अनदर स्टेप, इंडिया का ट्रांजिशन करना है किससे? फॉसिल फ्यूल्स, जैसे कि पेट्रोलियम फ्यूल। फॉसिल फ्यूल्स क्या होते हैं आपको पता है कि पेट्रोलियम हो गया, ठीक है जी, पेट्रोलियम हो गया, फिर आपके जो भी ऐसे फ्यूल्स जो कि सस्टेनेबल नहीं है, ठीक है। अब आप बोलिए सीएनजी, सीएनजी क्या है? सीएनजी कंप्रेस नेचुरल गैस है, ये हम प्रोड्यूस कर सकते हैं। पेट्रोलियम क्या है? ये नेचुरल, नेचुरल है, ठीक है, ये हम प्रोड्यूस नहीं कर सकते, तो ये नॉन रिन्यूएबल सोर्सेज में आता है, ठीक है, ठीक है। तो हम क्या कह रहे हैं कि फॉसिल फ्यूल्स जैसे कि पेट्रोलियम है, उनको हम कम करके रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज पे जाएँगे, ठीक है जी। और as a part of 2015 Paris agreement, ठीक है जी, इंडिया ने क्या प्लेज किया है कि हम 40% जो है इसकी पावर जो है रिन्यूएबल एनर्जी के थ्रू करेंगे बाय 2030, ठीक है। तो बाय 2030 हम 40% अपनी रिन्यूएबल एनर्जी से प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है। अब देखिए मोदी जी ने और भी क्या कहा है, इन्होंने कहा है कि इंडिया जो है एनर्जी डिपेंडेंट नहीं है। बिल्कुल सही बात है, ठीक है जी। हुआ क्या, ठीक है, अब हमारे क्या होता है strategic barrel reserve, S strategic reserve barrels जो होते हैं, जहाँ पे हमारे पेट्रोल वगैरह जो क्या है हम उसको सेव कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं। अब इंडिया में हमारे पास बहुत ही कम है ये, ठीक है। अब इसका मैं ज़िक्र क्यों कर रहा हूँ, इसका ज़िक्र यूँ कर रहा हूँ कि कुछ समय पहले स्पेशली 2020 में क्या हुआ कि पेट्रोल के दाम बहुत ही नीचे आ गए थे, बहुत ही नीचे। तो यूएसए ने बहुत ज़्यादा मतलब कि अपने जो स्ट्रैटेजिक रिजर्व जो थे वो भर दिए, इंडिया के पास बहुत कम थे, ठीक है। और हमारा मैक्सिमम ऑयल जो है बाहर से आता है, ठीक है। तो यही चीज़ क्या है मोदी जी ने कि India is not energy depend independent, ठीक है। और ये क्या है, 12 लाख करोड़ जो है वो इम्पोर्टिंग पे लगाता है एनर्जी पे, 12 लाख करोड़ रुपये, इतने ज़्यादा, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि we need to become energy independent before 100 years of independence. तो अभी हमारा सेवेंटी फिफ्थ चल रहा है, ठीक है, तो हमारे पास टाइम बहुत ही कम है, ठीक है जी। हंड्रेड ईयर ऑफ इससे पहले हमें इंडिपेंडेंट होना चाहिए। और मोदी जी ने भी कहा है कि ये वेरियस स्कीम्स के थ्रू होगा। देखिए हमारा नेशनल सोलर मिशन तो है ही, ठीक है, आप उसके बारे में आज ज़रूर पढ़िएगा, नेशनल सोलर मिशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लेकिन उसके अलावा बाकी चीज़ भी हैं। मोदी जी ने क्या कहा है इसमें, इन्होंने कहा है कि इंडियन रेलवेज़ जो हैं उसने टारगेट करा है 2030 तक कि net zero emissions. Net zero emission का मतलब क्या होता है कि अभी भी हमारी काफ़ी जो ट्रेन्स हैं वो डीजल लोकोमोटिव पे चल रही हैं, ठीक है, उनको हमने इलेक्ट्रिसिटी पे कन्वर्ट करना है। उन्होंने ये भी कहा है कि a circular economy was emphasised by the government to achieve environmental goals including scheme such as new vehicle scrap policy, ठीक है। अभी न्यू व्हीकल स्क्रैप पॉलिसी आपको पता ही है। हम देखिए हमने सीधे भारत स्टेज 4 से सीधे 6 पे चले गए, 5 पे तो आए नहीं, ठीक है जी। और ये भारत स्टेज क्या आते हैं, ये हमारे एमिशन नॉर्म्स हैं, ये कहाँ से आए हुए हैं एमिशन नॉर्म्स, ये हमने पेरिस से लिए हुए हैं, ठीक है, पेरिस से लिए हुए हैं। तो ये एमिशन नॉर्म हम सीधे भारत स्टेज 6 पे आ गए हैं। और जो पुरानी व्हीकल्स हैं उनको भी हम क्या कर रहे हैं, टाटा बाय कर रहे हैं, ठीक है। अब देखिए ग्रीन हाइड्रोजन क्या होता है। ग्रीन हाइड्रोजन जो है it is produce by splitting water into hydrogen, मतलब आपका जो एच टू ओ है वाटर को हाइड्रोजन में और ऑक्सीजन में स्प्लिट कर देते हैं, ठीक है। और कैसे करते हैं, यूजिंग एन इलेक्ट्रोलाइज़र जिसको कि powered by electricity from renewable sources होते हैं such as wind and solar. मतलब कि इसकी प्रोडक्शन भी जो है वो विंड और सोलर से ही होगी, ठीक है। देखिए कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंस है ये, ठीक है। चलिए अब देखते हैं 4 more sites of India added to Ramsar list. ये तो दोस्तों मतलब मैं जब से <laughs> क्लासेस ले रहा हूँ मैं तो मतलब रामसार तो मेरा भी ऐसा हो गया कि अब क्या, अब क्या ऐड कर दिया, अब क्या ऐड कर दिया।
मतलब मैं अपने बच्चों को बताता रहता हूँ इतनी है, थर्टी एट है, इतनी हो गई है, <laughs> मुझे खुद भी नहीं पता चलता कि कब नई राम रामसर में ऐड हो जाती है। ठीक है, तो अब इसके बारे में जानते हैं थोड़ा। ठीक है, अब number of Ramsar site India में कितनी होगी? फोर्टी सिक्स। फोर्टी सिक्स हमारी साइट्स हो गई हैं और इसका सरफेस एरिया कितना आ गया total? One zero eight three three two hectares. Haryana को फर्स्ट रामसर मिले, रामसर, रामसर साइट मिली है और गुजरात को तीन मोर आफ्टर नाल सरोवर जो कि दो हज़ार बारह में मिली थी। ठीक है, अब देखिए ये भिंडवास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये लार्जेस्ट वेटलैंड इन हरियाणा है और ये क्या है? ह्यूमन मेड, ये human made fresh water wet wetland है और यहाँ पे दो सौ पचास बर्ड स्पीशीज़ जो हैं जो सेंचुरी को यूज़ करते हैं। ठीक है जी, मतलब कि बाहर के भी आती हैं और थ्रू आउट द ईयर आती हैं। जो क्यों आती हैं? और ये रेस्टिंग के लिए आती हैं और रूस्टिंग के, रूस्टिंग मतलब यहाँ पे एग्स वगैरह भी देती हैं। अब ये साइट जो है वो दस ग्लोबली थ्रेटन्ड स्पीशीज़ को भी मतलब कि संग वो देते हैं यहाँ पे, ये हमारे जो दस स्पीशीज़ हैं वो भी यहाँ पे इनको पनाह मिलती है। ठीक है, और इनमें कौन कौन से इंडेंजर्ड स्पीशीज़ हैं? Egyptian vulture, steppe eagle, Pallas fish eagle और ब्लैक बेलिड टर्न। ये आप गूगल कर सकते हैं। ठीक है, आप अगर आपको जानना है किस तरीके की है तो आप गूगल ज़रूर कर सकते हैं। ठीक है, अब आते हैं सुल्तानपुर नेशनल पार्क जो है हरियाणा, वो क्या सपोर्ट करता है? दो सौ बीस स्पीशीज़ किस चीज़ की? Of resident, winter migratory and local migratory water birds. Resident मतलब वहीं के, विंटर मतलब कि जो विंटर के टाइम आते हैं और लोकल माइग्रेटरी जो आसपास के होते हैं। ठीक है जी, जो कि critical stages of their life cycle में होते हैं। ठीक है, तो देखिए वो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया। और इनमें से more than ten of these are globally threatened. ठीक है, और जिसमें क्या क्या है, सोशेबल लपविंग है, फिर इजिप्शियन वल्चर, सेकल फैल्कन है, पैलेस फिश और ब्लैक बिलेट टर्न है। ठीक है, ठीक है, आगे चलते हैं। अब थोल लेक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है गुजरात की, वो कहाँ पे लाई करती है? सेंट्रल एशियन फ्लाईवे पे, जहाँ पे कि तीन सौ बीस बर्ड स्पीशीज़ जो है वो फाउंड की जाती हैं। और ये वेटलैंड, वेटलैंड जो है वो तीस थ्रेटन्ड वाटर बर्ड स्पीशीज़ को बचा रही है, मतलब यहाँ पे इनको पनाह दे रही है। और ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड कौन कौन सी है? White rumped vulture, social lapwing और vulnerable sarus crane, common pochard, lesser white fronted goose.
ठीक है, अब आते हैं वधवाना वेटलैंड, ये भी गुजरात में ही है, ठीक है जी। इसमें ये भी इंटरनेशनली इम्पॉर्टेंट इसलिए है कि ये विंटरिंग ग्राउंड देती है किसको, माइग्रेटरी बर्ड्स को, जिसमें कि 80 स्पीशीज़ हैं जो कि सेंट्रल एशियन फ्लाईवे से आते हैं, ठीक है। इनमें से कौन कौन से हैं, इनमें से हैं वही पतला फिश ईगल, कॉमन पोचर्ड और Dalmatian pelican, grey headed fish eagle और फिर इंग्लिश डक। तो ये आप गूगल कर सकते हैं ज़रूर अगर आपको थोड़ा इंटरेस्ट है मतलब वाइल्ड लाइफ में, क्योंकि इनको अगर मैं समझाने लगता तो कुछ ज़्यादा ही टाइम लग जाता है, ठीक है। तो आप इनको गूगल कर लीजिए, बहुत ही मजेस्टिक बर्ड्स हैं। चलिए अब देखिए विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस, विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस क्या है इसका, पार्टीशन हॉरर्स रिमेम्बरेंस डे, चौदह अगस्त, चौदह अगस्त, चौदह अगस्त और क्या होता है, इंडिपेंडेंस डे ऑफ पाकिस्तान, ठीक है। अब ये क्या किया है देखिए, अब ये एक ट्रिब्यूट दी है किसने, मोदी जी ने एक ट्रिब्यूट दी है, ठीक है जी। क्यों, अब इसमें थोड़ा सा पढ़ते हैं। अब इसमें क्या है, in fitting tribute to all those who lost their life, जिन्होंने अपनी जान गंवाई है due to partition of the nation and were displaced from their roots, government has decided to observe fourteenth August every year as to commemorate their sacrifice. थोड़ा सा हम चलते हैं मूवी पे, गदर मूवी। गदर मूवी में जिस हिसाब से सनी देओल जी के वो जो एक पार्ट था, ठीक है, जहाँ पे कि ये दिखाया है पार्टीशन में कितना ज़्यादा हॉरिफिकली एक दूसरे को काटा गया है, men and women were you know killed, women were raped, children were killed, मतलब बहुत ही। और यही चीज़ कहाँ है, भाग मिल्खा भाग में भी बताई गई है। तो पार्टीशन के हॉरिफिक जो चीज़ें हैं वो तो हमने देखी हुई है मूवीज़ में, तो इमेजिन कर सकते हैं कि कितना ज़्यादा एक हॉरेंडस चीज़ हुई थी, ठीक है। अब इसमें मोदी जी ने क्या कहा है कि declaration of such a day would remind present and future generation of Indians of the pain and suffering faced by the people during partition. Obviously जिन्होंने अपने लोग खोए हैं, अपनी मतलब परदादों और दादा खो दिए हैं, जिन्होंने उठ के इंडिया में आए हैं, जो यहाँ से उठ के वहाँ गए हुए हैं, उनको मतलब वो, वो क्या ही आज़ादी उनकी, ठीक है। और अकॉर्डिंगली गवर्नमेंट ने 14 अगस्त को क्या है, पार्टीशन हॉरर रिमेम्बरेंस डे यानी विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस, ये जो है इसका नाम दे दिया है, ठीक है दोस्तों।
अब पार्टीशन पेन जो है कभी भी उनको तो भूला नहीं जा सकता। अब मोदी जी का जो इनकी स्टेटमेंट दी है कि मिलियंस ऑफ our sister, हमारी बहुत सी लाखों बहनों और भाइयों ने जो कि डिस्प्लेस हुए थे और जिनकी काफ़ी लाइफ्स मतलब कि चलेगी थी, जो कि माइंडलेस हेट और वायलेंस के उसमें चपेट में आ चुके थे। अब इनकी मेमोरी और जो स्ट्रगल्स हैं और जो सेक्रीफाइस हुए थे, 14 अगस्त को पार्टीशन हॉरर रिमेम्बरेंस डे मनाया जाएगा। और इन्होंने ट्वीट क्या किया क्या था, may the hashtag partition horror remembrance day keep reminding us the need to remove poison of social division, disharmony and further strengthen the spirits of oneness, social harmony and human empowerment. अब एथिक्स का मतलब जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, वहाँ पे एथिक्स का भी एक क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है क्योंकि ये सोचने वाली बात है, ठीक है। और साथ में मॉडर्न हिस्ट्री का भी एक पार्ट बनता है, ठीक है, 1947 में जब पहुँचते हैं, ठीक है। पॉलिटी का भी काफ़ी है, पॉलिटिक्स साइंस का। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब क्या है एक्सरसाइज कॉनकन 2021, ये क्या है? अब एक्सरसाइज कॉनकन 2021 जो है वो इंडियन नेवल ताबार और एच एम एस वेस्टमिंस्टर जो है 16 ऑफ अगस्त इस मंथ की इंग्लिश चैनल में हुई थी। ये भी है क्या, ये एक इंडो यूके नेवल एक्सरसाइज है, ठीक है। और इसमें participation of integrated helicopters of two ships और फैल्कन इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर जो है एयरक्राफ्ट यूज़ हुए हैं, ठीक है। एक्सरसाइज का नाम ये आपको पता होना चाहिए, एक्सरसाइज कॉनकन 2021, और ये इंडो यूके के बीच में हुई है। अब ठीक है, इसमें हुआ क्या है, अब wide range of exercise use हुई हैं जो कि जिसमें कि coordinated anti submarine procedure use हुए हैं, ड्रिल्स यूज़ हुई हैं, कंबाइंड मैरीटाइम पिक्चर कंपाइलेशन हुई है, कॉम्बैट फॉर्मेशन, फॉर्मेशन मैन्यूवरिंग और हुई है, और रिप्लेनिशिंग एट सी जो हुई है, ये सब इस एक्सरसाइज का पार्ट था, ठीक है जी। अब डिफेंस मिनिस्ट्री ने क्या किया है, these along with the diverse professional engagement held earlier in the harbour have enabled exercise Konkan 2020 consolidated interoperability and helped cement a strong bond between two navies. मतलब, मतलब कि पूरे इस स्टेटमेंट का मतलब ये है कि दोनों नेवीज़ ने इकट्ठे काम करा है और इसकी वजह से दोनों की कोऑपरेशन और स्ट्रेंथ जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छी हुई है, ठीक है दोस्तों। चलिए अब आगे क्या है, अब ये आगे है उभरते सितारे फंड, ठीक है जी। अब ये उभरते सितारे फंड क्या चीज़ है, अब देखिए यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर जो है हमारे निर्मला सीतारमन जी ने, उन्होंने एड्रेस कर रहे थे लॉन्च ऑफ द उभरते सितारे फंड, और इसमें इन्होंने क्या कहा कि the micro small and medium enterprises जो हैं वो बैकबोन ऑफ द इकोनॉमी है। तो ये हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा है और उन्होंने कहा है कि गवर्नमेंट ने इस सेक्टर को राइटफुल प्लेस दी हुई है, ठीक है।
अब है क्या उभरते सितारे फंड जो है वो एग्जिम बैंक और SIDBI ने इकट्ठे करा है। और ये फंड जो है ये क्या करेगा, इसके ये फंड एक्सपेक्टेड है टू आइडेंटिफाई इंडियन एंटरप्राइजेस, ठीक है जी, जिसका पोटेंशियल एडवांटेजेस जो है टेक्नोलॉजी और प्रोडक्ट्स और प्रोसेसेस के साथ साथ एक्सपोर्ट पोटेंशियल के साथ साथ ये आगे बढ़े, जो कि अभी करेंटली अंडर परफॉर्मिंग है। मतलब कि ये सारे एक्सपोर्ट फिर आपके जो आपके टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट्स हैं इनको आगे बढ़ाने का बेसिक फंड इस पे बता रहे हैं, उभरते सितारे इसमें है, जो कि हम अनेबल नहीं कर पा रहे, मतलब कि we are not able to tap the basic growth of these technology products और प्रोसेसेस, ठीक है। अब अकॉर्डिंगली क्या है कि इंडियन इंडियन एक्सिम बैंक उभरते सितारे प्रोग्राम जो है वो इंडियन कंपनीज़ को आइडेंटिफाई करेगा, जो कि जिसका पोटेंशियल क्या है to be future champion in domestic arena, ठीक है, while catering to global demands की आपका जो आपके जो फ्यूचर चैम्पियंस किस तरीके होंगे कि वो अपने डोमेस्टिक एरेना देखेंगे और फ्यूचरिस्टिक अप्रोच में काम करेंगे कि ग्लोबल डिमांड्स किस तरीके से आ रही हैं। अब ये फंड क्या है, ये एक मिक्स स्ट्रक्चर है किसका, सपोर्ट का, और सपोर्ट किस तरीके की, फाइनेंशियल भी और एडवाइजरी सर्विसेज भी। और ये इन्वेस्टमेंट करेगी किसमें, इक्विटी और इक्विटी लाइक इंस्ट्रूमेंट्स, ठीक है जी। और वो कैसी इन्वेस्टमेंट होगी उसमें इंस्ट्रूमेंट्स मिलेंगे, डेप्ट मिलेगा मतलब उधार मिलेगा, और क्या है टेक्निकल असिस्टेंस मिलेगी, जिसमें क्या क्या है सर्विसेज, ग्रांट्स हो गए, सॉफ्ट लोन्स हो गए, वो किसको मिलेंगे, इंडियन कंपनीज को। ये ये है हमारा उभरते सितारे फंड, ठीक है दोस्तों। अब आगे देखते हैं ये क्या है। एनटीपीसी ने कमीशन करा है इंडिया का लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट, कहाँ पे, सिम्हाद्री में। अभी इसके बारे में जानते हैं। अब स्टेट रन प्रोड्यूस जो है ये NTPC national thermal power corporation जो है इन्होंने कमर्शियल ऑपरेशन शुरू कर दिए। कहाँ पे, इंडिया के largest floating solar power plant, कहाँ पे, सिम्हाद्री, ठीक है जी। और ये सिम्हाद्री थर्मल स्टेशन जो है विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में है, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में है, ठीक है जी। और प्रोजेक्ट जो है वो ओपन हो गया है आफ्टर कमीशनिंग। 15 मेगावाट का ये फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट है। तो टोटल कैपेसिटी जो कितनी होगी है, 25 मेगावाट की, ठीक है। अब इस स्टैंड अलोन इंस्टॉल कैपेसिटी के साथ एनटीपीसी के कितना हो गया है, five three four seven, five three four seven five megawatt ठीक है जी। और कमर्शियल कैपेसिटी कितनी होगी इसकी? Five two four two five, ठीक है जी। और टोटल इंस्टॉल कैपेसिटी एनटीपीसी की है six six nine zero megawatt और कमर्शियल कैपेसिटी कितनी? Six five eight five zero. ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट फिगर्स के लिए देख लेते हैं। अब फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट जो है ये फ्लेक्सिबिलाइजेशन स्कीम के अंतर्गत हुआ है, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 2018 में किया था। और फ्लोटिंग सोलर इंस्टॉलेशन जो है एक यूनिक एंकरिंग डिज़ाइन के साथ है, जो कि 75 एकड़्स है, कहाँ पे? आर डब्ल्यू रिजर्वायर में, ठीक है। तो ये क्या है, हमारे सिमाद्री में है फ्लोटिंग, लार्जेस्ट फ्लोटिंग प्रोजेक्ट, ठीक है। अब देखते हैं Karkandhar scheme for revival of dying crafts. अभी करकंधार स्कीम जब भी आपको अगर आता है कहीं पे एग्जाम में तो जे एंड के से रिलेटेड है, ठीक है। This is related to J and K. अब देखिए, अब एक सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट है, जम्मू एंड कश्मीर ने करकंधार जो स्कीम है वो किसके लिए है? क्राफ्ट्स और development of craft sector union territory के लिए स्कीम निकाली है। अब इसका मेन थ्रस्ट स्कीम क्या है, इसका स्कीम का ये आइडेंटिफाई करेगा और इम्पार्ट करेगा स्किल अपग्रेडेशन ट्रेनिंग, किस किस के लिए, जो कि जहाँ पे कि ह्यूमन रिसोर्स की कमी हो रही है, ठीक है जी। जैसे कि कहाँ कौन सी थी, अब ये चीज़ें आप पक्का गूगल करना, आपको बड़ी अच्छी अच्छी चीज़ें मिलेंगी। Walnut wood carving, silver filigree, carpet, Kani shawl. Kani shawl के बारे में प्लीज़ गूगल कीजिएगा, आपको बहुत क्वेश्चन यहीं से बन के आएंगे, ठीक है। फिर खटम्बाद, ठीक है जी, और पेपर माशे क्राफ्ट्स, ठीक है। और ये स्कीम की बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है दोस्तों। मैं इनको आपको गूगल करने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ कि अगर मैं इसको अगर इस लेक्चर में कवर कराना करता तो एटलीस्ट एक डेढ़ घंटे का पूरा लेक्चर बन जाता। आप इसको प्लीज़ इनको गूगल कीजिएगा, ठीक है, इंटरेस्टिंग है। और मतलब specially those people who are from J and K के एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो ये इम्पॉर्टेंट ही है, उनके स्टेट सर्विसेज से पूछा जा सकता है, ठीक है। अब बिसाइड इस इन क्राफ्ट के अलावा सोजनी, tapestry, willow wicker, eri staple, engraved copperware, crewel, chain stitch और बाकी जो रेलेवेंट क्राफ्ट है वो भी कंसीडर किए जाएंगे on the need basis to be ascertained by respective assistant director, कौन से, हैंडीक्राफ्ट एंड हैंडलूम डिपार्टमेंट। देखिए दोस्तों, जब मैं इनके बारे में पढ़ रहा था ना, मुझे कुछ नहीं समझ आ रहा था, बट जब मैंने गूगल किया तो इट वाज सो ब्यूटीफुल। और इसीलिए कहते हैं कि जम्मू एंड कश्मीर में हैंडीक्राफ्ट का कितना ज़्यादा, इनफैक्ट जब मैं श्रीनगर में गया था और डल लेक में वहाँ पे मैं यू नो घूम रहा था तो आई कुड सी कि इट्स सो ब्यूटीफुल। और आपको पता होना चाहिए, मतलब अगर आप श्रीनगर कभी भी विज़िट करते हैं, इट्स सो सो ब्यूटीफुल। और वहाँ पे मतलब माशाअल्लाह ही निकलता है कि इतने अच्छे कारीगर हैं वहाँ पे, ठीक है।
अब देखिए कारकंधार स्कीम जो है वो क्या इंटेंशन है उसकी, to revive the languishing crafts, ठीक है जी। और इसमें अपस्केल करना है लर्निंग टेक्निक्स ट्रेनीज की, और उनकी हमने इम्प्रूव करनी है वेज अर्निंग भी, ताकि क्राफ्ट्समैन जो हैं वो आगे क्या है कलेक्टिवाइजेशन पे जाएँ और लिंकेजेस प्रोड्यूस करें किसके साथ, प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन के साथ, ताकि वो एंटरप्रेन्योरशिप स्किल और एप्टीट्यूड जो है उनका बढ़े। तो ये बेसिकली क्या है, Karkandhar scheme for revival of dying art. तो दोस्तों इसी के साथ हमारे करंट अफेयर्स होते हैं ख़त्म। मुझे दीजिए आज्ञा, आपके साथ फिर से मुलाकात होगी अगले हफ्ते। चलिए अब चलते हैं। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए आपको ये सेशन कैसा लगा, ठीक है। मैं चलता हूँ, ख्याल रखिए, शबा खैर, बाय बाय।